नमस्कार, chanakya IAS academy में आपका स्वागत है। भारत और चीन के बीच सीमा सहित द्विपक्षीय मुद्दे कोई एक दो साल से नहीं प्रारंभ हुआ है, बल्कि यह कई दशकों से चल रहा है। परंतु इन सब के बावजूद भारत और चीन ने हमेशा से विश्व व्यापार संगठन के मंच पर जब कभी भी विकासशील देशों के हितों से संबंधित मुद्दे आए हैं तो दोनों देशों ने मिलकर उन मुद्दों पर साथ दिया है। परंतु अब ऐसा लग रहा है कि स्थिति बदल रही है। वह इसलिए क्योंकि चीन की व्यापार नीति की समीक्षा जब हो रही थी तब उस समीक्षा के दौरान भारत सरकार का यह कहना है कि चीन अब विकासशील देश नहीं रहा। भारत सरकार यह बात इसलिए कह रही है क्योंकि विश्व बैंक की परिभाषा के अनुसार चीन उच्च मध्यम आय वाले देश के रूप में परिभाषित है। भारत का यह कहना है कि जब चीन विश्व बैंक की परिभाषा के अनुसार उच्च मध्यम आय देश के रूप में परिभाषित है तो फिर चीन खुद को क्यों विकासशील देश कह रहा है? यह बात सही है। और वहीं भारत का यह कहना है कि अगर चीन खुद को विकासशील देश मान रहा है तो फिर चीन उन संकेतकों को बताए जिसके आधार पर वह खुद को विकासशील देश कह रहा है। अब हम जरा बात करते हैं विश्व बैंक की परिभाषा की। तो विश्व बैंक जीएनआई पर कैपिटा या gross national income per capita या सकल राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति के आधार पर विभिन्न देशों को तीन आधारों पर विभाजित करता है। ये तीन आधार हैं: निम्न आय देश, मध्यम आय देश और उच्च आय देश। वहीं मध्यम आय देश के भी दो भाग हैं, निम्न मध्यम आय देश और उच्च मध्यम आय देश। उन देशों को निम्न आय देश में रखा जाता है जहां जीएनआई पर कैपिटा 1045 डॉलर या उससे नीचे है। वहीं उन देशों को निम्न मध्यम आय में रखा जाता है जहां जीएनआई पर कैपिटा 1046 डॉलर से लेकर 4095 डॉलर तक है। वहीं उन देशों को उच्च मध्यम आय में रखा जाता है जहां जीएनआई पर कैपिटा 4096 डॉलर से लेकर 12695 डॉलर तक है। और फिर उन देशों को उच्च आय देशों की श्रेणी में शामिल किया जाता है जहां पर कि जीएनआई पर कैपिटा डॉलर या उससे ज्यादा है। तो ये तो बात हुई विश्व बैंक की परिभाषा के अनुसार, और इसके आधार पर अगर हम china के जीएनआई पर कैपिटा की बात करें तो वह है 10,435 डॉलर, जबकि भारत की जीएनआई पर कैपिटा 1928 डॉलर है। इसीलिए भारत यह बात कह रहा है कि जब चीन उच्च मध्यम आय देश की श्रेणी में शामिल है तो फिर वह विकासशील देश नहीं है, बल्कि वह एक विकसित देश है। अब जरा हम ये देखते हैं कि आखिर चीन इस बात पर क्या कहता है। चीन का यह कहना है कि कोई भी देश विकसित है या विकासशील है यह तो तुलनात्मक आधार पर कहा जाता है, क्योंकि विकसित देशों की तुलना में कोई भी देश विकासशील है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों के द्वारा विकसित और विकासशील देश की जो परिभाषाएं दी गई है वह एक समान नहीं है। चीन का यह भी कहना है कि विकसित देशों की तुलना में विकासशील देश आर्थिक ताकत, प्रति व्यक्ति आय, आर्थिक संरचना, औद्योगिक प्रतिस्पर्धा, सामाजिक सुरक्षा प्रणाली, पर्यावरण संरक्षण और वैश्विक शासन में भाग लेने की क्षमता में बहुत पीछे है। और चीन तो अभी भी स्पष्ट रूप से वैज्ञानिक और तकनीकी नवाचार में मजबूत स्थिति में नहीं है। चीन का यह कहना है कि चीन एक विकासशील देश बना हुआ है। दुनिया के सबसे बड़े विकासशील देश के रूप में चीन की अंतर्राष्ट्रीय स्थिति नहीं बदली है। और ऐसा नहीं है कि केवल भारत ने चीन के विकासशील देश के रूप में बने रहने पर ऐतराज जताया है, ऐसा नहीं है, बल्कि भारत के अलावा ब्राजील, इंडोनेशिया और यूरोपीय संघ ने भी चीन के विकासशील देश की स्थिति पर सवाल उठाया है। इस मामले पर यूरोपीय संघ को जवाब देते हुए चीन ने कहा कि हालांकि दशकों के सुधारों के बाद उसके आर्थिक और सामाजिक विकास में बहुत प्रगति हुई है, परंतु अभी भी असंतुलित और अपर्याप्त विकास की समस्या बनी हुई है और औद्योगिक संरचना, शहरी ग्रामीण अंतर, सामाजिक कल्याण और पर्यावरण के मुद्दे चीन में मौजूद हैं। चीन का दावा है कि एक बड़े और जिम्मेदार विकासशील देश के रूप में चीन ने हमेशा अपने आर्थिक विकास और क्षमताओं के अपने स्तर के अनुरूप दायित्वों को निभाया है। तो अब सवाल यहां पर यह है कि आखिर चीन के द्वारा विकासशील देश के पक्ष के रूप में इतने तर्क क्यों प्रस्तुत किए जा रहे हैं? उसका कारण यह है कि विश्व व्यापार संगठन के मंच पर अगर कोई देश विकासशील राष्ट्र के रूप में खड़ा है तो विश्व बैंक के द्वारा अगर कोई नए नियम और कानून बनाए जाते हैं तो विकासशील देशों को उन नए नियमों और कानूनों को तुरंत लागू करने से छूट मिलती है। यही कारण है कि अमेरिका ने कई बार विश्व व्यापार संगठन में इस मुद्दे को उठाया है कि भारत और चीन की तीव्र आर्थिक वृद्धि दर के बावजूद भी इन दोनों देशों को क्यों विकासशील देश की श्रेणी में रखा गया है।
और जब भी अमेरिका ने यह सवाल उठाया है तब उसका विरोध किया है भारत और चीन ने मिलकर। लेकिन अब ये स्थिति काफी बदल रही है। और एक और महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि विश्व व्यापार संगठन के जो भी सदस्य राष्ट्र हैं, यह उन पर निर्भर करता है कि वह खुद को विकासशील देश माने या वो खुद को विकसित देश माने। इसका अर्थ यहां पर यह है कि कोई भी देश विकसित या विकासशील है, यह उन पर निर्भर करता है। वहीं अगर किसी देश को इस बात पर ऐतराज है कि संबंधित देश विकासशील देश नहीं है, तो फिर वह उसे चुनौती भी दे सकता है। अब तो ये बात हो गई चुनौती देने की कि कौन देश चुनौती देता है और कौन देश चुनौती नहीं देता है। लेकिन अगर मैं यहां पर व्यक्तिगत रूप से देशों की बात करूं तो फिर यह महत्वपूर्ण है कि एक देश हमेशा विकासशील देश के रूप में इसलिए बना रहना चाहेगा क्योंकि उसे लंबे समय तक विश्व व्यापार संगठन से जो छूटें मिल रही है वह छूट मिलती रहे। शायद यही बात चीन के साथ भी हो रही है। लेकिन इन सब में महत्वपूर्ण यह है कि भारत के द्वारा चीन के विकासशील राष्ट्र बने रहने पर जो ऐतराज जताया जा रहा है वह भारत की चीन के प्रति बदलती हुई रणनीति को दर्शाता है, जो विभिन्न मंचों पर दिख रहा है। तो ये थी चीन के विकासशील देश बने रहने पर भारत का किया जाने वाला ऐतराज और उस पर चीन का दिया जाने वाला अपना पक्ष। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और उसे शेयर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.